हेलो दोस्तों इस विडियो सत्र में आपका स्वागत है इस सत्र में हम जिस विशय पर चर्चा करने जा रहे हैं वह है कार्बन योगिकों के रासाइनिक गुण धर्व दोस्तों सबसे आम कार्बन योगिक हाइड्रो कार्बन्स हैं जो आलकेन्स आलकीन्स और आलकाइन्स हैं हम आज जिन रासाइनिक गुण धर्मों का अध्ययन करने जा रहे हैं वे हैं देहन अभिक्रियाएं कमबस्चन रियाक्शन ओक्सिकरन अभिक्रियाएं ओक्सिडेशन रियाक्शन संकलन अभिक्रियाएं एडिशन रियाक्शन और प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं रिप्लेस्मेंट रियाक्शन देहन अभिक्रिया सभी प्रकार के हाईडरोकार्बन में होती है प्रतिस्थापन केवल संत्रिप्त हाईडरोकार्बन, साचुरेटेड हाईडरोकार्बन, अलकेन द्वारा होती है जबकि संकलन अभिक्रियाएं केवल असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बन, अनसाचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, अलकीन्स द्वारा होती हैं। आईए, हम देहन अभिक्रिया कमबस्चन रियाक्शन से शिरू करते हैं। अपने सभी अपरूपों में कार्बन, ऑक्सिजन में देहन करके उश्मा एवं प्रकाश के साथ कार्बन डायोकसाइड देता है। देहन पर अधिकांश कार्बन योगिक भी प्रचुर मात्रा में उश्मा एवं प्रकाश को मुप्त करते हैं। ये कुछ ओक्सिकरण अभिक्रियाय हैं जिनका अध्ययन हम कर चुके हैं संत्रिप्त हाइड्रोकार्बन से सामान्य तह स्वच्छ ज्वाला निकलेगी जबकि असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बन से अत्यधिक काले धुए वाली पीली ज्वाला निकलेगी लेकिन वायू की आपूर्ती को सीमित कर देने से अपूर्ण देहन होने पर संत्रिप्त हाइड्रोकार्बनों से भी कजली ज्वाला निकलेगी घर में उप्योग में लाई जाने वाली गैस अत्वा कैरोसीन के स्टोर में वायू के लिए छिद्र होते हैं जिनसे परियाप्त मात्रा में ऑक्सिजन सम्रिद्ध मिश्रन जल कर स्वच्छ नीली ज्वाला देता है यदि कभी बर्तनों के तले काले होते हुए दिखाई दे तो इसका अर्थ होगा कि वायू छिद्र अवरुद्ध हैं तथा इंधन का व्यार्थ व्याय हो रहा है कोईले तथा पेट्रूलियम जैसे इंधनों में कुछ मात्रा में नाइट्रुजन तथा सल्फर होती हैं तो दोस्तों हम देहन अभिक्रिया कमबस्चन रियाक्शन को कैसे परिभाशित कर सकते हैं वायू में कार्बन डायोकसाइड, जल, उश्मा एवं प्रकाश देने के लिए कार्बन योगिक के देहन की अभिक्रिया को देहन अभिक्रिया कहते हैं आईए एक और उदाहरण पर चर्चा करें अलकेन्स वायू में जलकर अत्यधिक उश्मा पैदा करते हैं जिसके कारण अलकेन्स उत्कुरुष्ट इंधन है जिस अभिक्रिया में एक योगिक ऑक्सिजन प्राप्त गेन करता है या उसमें से हाइड्रुजन का हरास लॉस होता है ऑक्सिकरंड ऑक्सिडेशन कहलाती है दहन करने पर कारबन योगिकों को सरल्टा से ऑक्सिक्रित किया जा सकता है इस पूर्ण ऑक्सिकरंड के अतिरिक्ट ऐसी अभिक्रियाएं भी होती हैं जिन में आल्कोहौल को कार्बॉक्सिलिक अमल में बदला जाता है। हम देखते हैं कि कुछ पदार्थों को ऑक्सिजन देने की क्षमता होती है। इन पदार्थों को ऑक्सिндारक, ऑक्सिडाइजिंग एजन्स कहा जाता है। शारिय पोटाशियम परमैंगनेट अथ्वा अमली क्रित पोटाशियम डाइक्रोमेट अलकोहॉलों को अमलों में ओक्सिक्रित करते हैं अर्थात ये आरंभिक पदार्थ में ओक्सिजन्स जोडते हैं अतैव इनको ओक्सिकारक ओक्सिडाइजिंग एजिन्स कहते हैं तो अब हम जानते हैं कि ओक्सिकरन ओक्सिडेशन क्या है और ओक्सिकारक ओक्सिडाइजिंग एजिंड्स क्या है चलिए अगले प्रकार की अभिक्रियाओं के बारे में जानें ऐसी अभिक्रिया जिसमें हाइड्रोकार्बन के एक या अधिक हाइड्रोजन परमानूओं को कुछ अन्य परमानूओं द्वारा प्रती स्थापित किया जाता है प्रती स्थापन अभिक्रियाओं सब्स्टिटूशन रियाक्शन कहलाती हैं संत्रिप्त हाइड्रोकार्बन अत्यधिक अनभिकृत होते हैं तथा अधिकांश अभीकर्मकों की उपस्थिती में अक्रिय होते हैं हाला की सूर्य के प्रकाश की उपस्थिती में अतितीवर अभिकृया में क्लोरीन के हाइड्रोकार्बन का संकलन होता है क्लोरीन एक-एक करके हाइडरुजन के परमाणूं का प्रतिस्थापन करते हैं इसको प्रतिस्थापन अभिक्रिया सब्स्टिटूशन रियाक्शन कहते हैं क्योंकि एक प्रकार का परमाणूं अत्वा परमाणूं के समूह दूसरे का स्थान लेते हैं साधारन तह उच्च समजातिय एलकेन के साथ अनेक उत्पादों का निर्मान होता है इस अभिक्रिया में मीथेन के केवल एक हाइडरोजन परमानू को क्लूरीन परमानू द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है और हमें क्लोरो मीथेन प्राप्थ होता है अधिक क्लोरीन की आपूर्ती करने से एक-एक करके क्लोरीन द्वारा मिथेन के सभी हाइडरोजन परमानूओं को प्रती स्थापित करना संभव है इस तरह हम तीन और योगिक डाइकलोरो मिथेन या मिथलीन डाइकलोराइड प्राप्त कर सकते हैं आईए अब हम अगली अभिक्रिया के बारे में जाने जिस अभिक्रिया में एक असंत्रिप्त हाइडरोकार्बन किसी एक उत्पात को बनाने के लिए किसी अन्यपदार्थ के साथ संकलित होता है उसे संकलन अभिक्रिया एडिशन रियाक्शन कहते हैं संकलन अभिक्रियाएं जैसे की हाइडरोजिन, क्लोरीन या ब्रोमीन के अलावा असंत्रिप्त हाइडरोकार्बन की एक विशिष्ट गुण धर्म होते हैं सभी असंत्रिप्त हाइडरोकार्बन जिनमें द्वी आबंद और त्री आबंद होते हैं जैसे की अलकीन्स और अलकाइन्स संकलन अभिक्रियाएं करते हैं पेलेडियम अथ्वा निकेल जैसे उत्प्रेरकों की उपस्थिती में असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बन हाइड्रोजन जोड़ कर संत्रिप्त हाइड्रोकार्बन देते हैं उत्प्रेरक वो पदार्थ होते हैं जिनके कारण अभिक्रिया भिन्दर से आगे वढ़ती है जो अभिक्रिया को प्रभावित नहीं करते हैं निकेल उत्प्रेरक का उप्योग करके साधारन तह वनस्पती तेलों के हाइड्रोजनी करण में इस अभिक्रिया का उप्योग होता है वनस्पती तेलों में साधारन तह लंबी असंत्रिप्त कार्बन श्रिंखलाएं होती हैं जबकि जन्तु वसा में संत्रिप्त कार्बन श्रिंक लाएं होती हैं। आपने देखा होगा कि कुछ विज्यापनों में कहा जाता है कि वनस्पती तेल स्वास्थ्य वर्धक होते हैं। साधारं तह जन्तु वसा में संत्रिप्त वसा अमल होते हैं जो स्वास्थित के लिए आनी कारक माने जाते हैं भोजन पकाने के लिए असंत्रिप्त वसा अमलों वाले तेलों का उपयोग करना चाहे सामान्य रूप से असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बन संत्रिप्त हाइड्रोकार्बन बनाने के लिए निकेल या पैलेडियम जैसे उत्प्रेरक्की उपस्तिती में हाइड्रोजन जोडते हैं एक असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बन में हाइड्रोजन के जोड को हाइड्रोजनी करण हाइड्रोजनेशन कहा जाता है और वनस्पती तेलों से वनस्पती घी तयार करने के लिए इस हाइड्रोजनी करण प्रक्रिया का उप्योग किया जाता है दोस्तों इस वीडियो में हमने कार्बन योगिकों के रासायनिक गुण धर्म Chemical Properties of Carbon Compounds का अध्ययन किया अगले वीडियो में हम एथनॉल तथा एथनॉलिक अमल के बारे में जानेंगे